हमारे के बीच ये budget पेश किया जा रहा है तो ऐसे में salary class और corporate की wish list क्या है क्या कुछ वो नया सुनना चाह रहे हैं इस बार के budget में इस पर हमारा focus रहेगा और ऐसे में ही इसी से जुड़ा हमें एक खास पेशकर्श लेकर आए आपके सामने budget हो तो ऐसा जिसमें कि हम focus करेंगे क क्या आम आदमी चाह रहा है इस बार के budget से कुछ interesting जानकारी भी हम आपको देंगे इस show के जरिये हमारे साथ expert का एक पूरा panel जुड़ेगा जो की जिनके अनुभव और ग्यान और उनके expertise से हमें मदद मिलेगी कुछ interesting जानकारी लेने की उनसे हम ये समझेंगे कि क्या कुछ इस budget में होना चाहिए और हम अपनी wish list वित्र मंत्री तक पहुचाने की कोशिश करेंगे तो चलिए शो की शुदवात करते हैं और सबसे पहले शामिल करते हैं tax guru मुकेश petrol को वो इसमें हमारे साथ मौजूद है और सबसे पहले उनके बारे में हम आपको कुछ बता देते हैं budget के अगर बात करें तो पिछले 45 साल से budget को वो analysis कर रहे हैं और justice east work committee और task force on direct tax का हिस्सा भी रह चुके हैं जिसके जरिये उन्होंने वो पिछले 4 साल से tax reform से जुड़ा सुझाव भी वित्र मंत्राले तक पहुचाते हुए आ रहे हैं तो ऐसे में वो भी हमारे साथ इस वक्त शामिल हैं और उनको उनका स्वागत भी कर लेते हैं सर मकेश तर बहुत बहुत शुक्रिया आज के दिन समय देने के लिए और सबसे अच्छी बार क्या हो सकते हैं अगर ऐसे में आपका view हमें मिल जाए जिससे की एक अच्छी तरीके से budget का pre-budget analysis हम अपने दर्शकों को दे सके तो सबसे पहले तो शो की शिरुवात करते हैं यही जानना चाहेंगे कि हर बार जब budget आने वाला होता है तो basic exemption limits और tax structure को टाइस ट्रक्चर को rationalize करने की काफी सारी बाते की जाती हैं और काफी सारे सुझाव भी दिये जाते हैं इसी को लेकर आप कभी view जानना चाहेंगे इसे में आपका क्या view बन रहा है exemption limits को लेकर और ट्रक्चर की अगर rationalize की की बात की जाए रिवियू की बात की जाए तो आपका क्या view बन रहा है इस पर सब पूजा सबसे पहले तो E.T.NOW सुदेश की और से ये पहला budget analysis भी होगा प्री बजेट पोस्ट बजेट इसलिए उसकी टीम के एक भाग एक हिस्सा बने रहने का मुझे बहुत आनन्द है और जैसे आप जानते हैं कि हम आजादी का अमरित महुतसफ ये 2022 में मना रहे हैं साल जो हो गया हम चाहेंगे कि इस अमरित महुतसफ के साल में कुछ अमरित बिंदू भी हमें वित्त मंतरी खास तोर से पेश करें आपका जो ये सबसे पहला सवाल है बहुत एहम है कि धाई लाक की लिमिट क्या ये इसमें बढ़ोती होनी चाहिए अब मैं मानता हूं आम आ वित्त मंतरा लेका और मेरा भी उनके साथ एक निकट का नाता होते हुए मैं ये मानता हूं कि ये धाई लाक की लिमिट के एग्जम्शन में कोई बढ़ावा करने की आवश्यक्ता नहीं है हमें जो जरूरी है वो हम और तरीकों से जिसके बारे में मैं अभी बात करूंगा I think we should try to encourage the taxpayer for greater voluntary compliance अब ये धाई लाक को अगर आप मान लीजे 50,000 भी बढ़ाते हैं तो आपके एक करोड़ taxpayers करीब आपके tax return के list में से निकल जाते हैं तो ये सही बात नहीं है क्योंकि अभी हमारा जो 7 करोड़ के उपर का tax base है वो tax base जो है वो बना रहना चाहिए उसको slash नहीं करना चाहिए क्योंकि ये 7 करोड़ में से भी tax भरने वाले जो है वो केवल 30% है अच्छा एक ही और छोटी सी बात मैं कहूंगा rate structure के बारे में मैं मानता हूँ कि ये 5% जो है 5 लाग तक उसके बाद सीधा 20% का jump होता है और फिर 10 लाग के उपर 30% तो ये 5, 20 और 30, it is a very irrational kind of a thing तो 5% के बाद 10, 20 और 30 के slab rates बने और जो highest slab है हमारा 10 legs का उसको भी उपर करना चाहिए ये मानता हूँ और last thing in the rationalization is surcharge क्योंकि ये जो surcharge है वो अभी पिछले दो सालों से जैसे हम कहते हैं कि सर से बड़ी पगड़ी 30% is your tax rate and the highest surcharge is 37% 45 years से मैं budget को track करता आया हूँ 2% से लेके 17% तक का surcharge रहा है in fact 8 ऐसे budget clean रहे हैं जहाँ 0% सरचाज था मैं ये मानता हूँ कि ये surcharge को घटाने की काफी आवश्यक्ता है ताकि ज़्यादा voluntary compliance हो तो surcharge को घटाने की आवश्यक्ता है इस वक्त और देखे इसके ज़री हमने आपको कुछ एहम जानकारी भी दी है और आज के show में हमारा focus यहीं रहेगा कि tax से जुड़े हर एक पहलू को हम आपके सामने लाकर रख सकें इसे से जुड़ा मेरा दूसरा सवाल था मुकेश जी सेविंग्स और investment की बात करें तो tax में ATC जो काफी जादा popular section है और जिसके जरीय करीब डेड़ लाक की deduction भी मिलती है लेकिन यह जो बदलाव था यह आखरी बार हमें देखा था 2014-15 में देखने को मिला था अब उसके बीच देखे 8 साल का अंतराल आ चुका है इसमें कोई बदलाव नहीं हुआ और यह section काफी ज़दा clutter भी हो चुका है जिसमें की बदलाव की बार बार बात भी की जा रही है इस पर आपका क्या view बन रहा है मुकेश जी पूजा आपने clutter की बात की न तो ATC के लिए मैं हमेशा एक example देता हूँ कि जैसे बंबई की local train के डिब्बे में जैसे आपको खड़े रहने की भी जगह नहीं होती है न इस तरीके से एक ही section में इतनी सारी schemes को भर दिया गया है और उसकी limit रखी गई है केवल तेड़ लाख और interesting बात ये है मैं 45 सालों की नहीं केवल पिछले 15 सालों की बात करता हूँ पिछले 15 साल बना 2006 साथ में exemption limit basic limit थी 50,000 वो limit 50,000 की आज धाही लाख है पर उस time जो basic आपकी 80C की कटोती की जो deduction limit थी एक लाख की उसको आज केवल डेड़ लाख किया गया है माना 6 साथ के बाद 14 15 में एक का डेड़ हुआ 8 साल के बाद मैं ये कहूंगा कि if numerology has anything to do with the budget तो 8 साल की cycle दुबारा आई है पर इस बार मैं चाहूंगा कि ये बेड़ से at least धाई लाख तक उसको बढ़ाने की आवश्यक्ता है क्योंकि savings और investments को boost करना अत्यांत महत्वा है हमारे economy के लिए भी बिल्कुर तो यहां पर भी बदलाव करने की ज़रूरत जाहिस सी बात है वो समय था और आज का समय अगर हम देखे तो लोगों की salary भी काफी ज़ादा बढ़ चुकी है consumption बढ़ रहे हैं खर्चे बढ़ रहे हैं तो इस साथ से इस limit को revise करना इस वर्थ काफी ज़ादा ज़रूरी हो चुका है देखने होगा वित्तमंत्री इस बाइस पर क्या फैसला लेते हैं लेकिन अब अगला जो sector है जो की वो भी काफी popular है वो है housing और हमने इस पर show भी किया था और माना जा रहा है कि इस बार ये साल जो है वो housing के लिए काफी अच्छी demand लेकर आने वाला है तो मुकेश जी अगर residential home पर अगर हम कुछ incentive देते हैं तो वो काफी women situation देखा गया है market की बात कर ले, investor की बात कर ले, housing finance, construction sector की बात कर ले तो अगर इससे जुड़ी कोई भी announcement हमने देखा है कि जब भी होती है सभी के लिए काफी positive चीज निकल कर आती है इसमें से तो ऐसे में यहाँ पर आपको क्या लगता है कि housing को लेकर इस पूरे sector को लेकर क्या कुछ announcement आप expect कर रहे या क्या कुछ announcement होना चाहिए पुजा मैं मानता हूँ कि 2022 का budget है will have a great focus on housing and as you rightly said it is going to be a win-win situation for the whole economy अब मैं समय की पाबंदी में इतना ही कहूंगा कि housing related एक तो जो अभी प्रवर्तमान उसकी limit है दो लाग की वो मेरे हिसाब से बहुत कम है आप समझे आज 8% के housing loan interest के हिसाब से केवल 25 लाग की loan अब 25 लाग में आता क्या है आपने एक जो डेड़ लाग का additional deduction भी दिया वो मेरे ख्याल से काफी usery इसलिए है क्योंकि आपने उसके साथ नियम लगा दिया कि आपका घर जो है वो 45 लाग से ज्यादा न हो तभी ये मिलेगा अब आपको डेड़ लाग का extra देना है first time house owner को ये क्यों लगा रहे हो कि 45 लेक्स 45 लेक्स is in fact a lower middle income group जो टैक्स नहीं भरता है तो जो टैक्स भरता है उसको आपको कुछ incentive देना चाहिए housing के लिए मैं मानता हूँ ये 2 लाग को 3 लाग करिए ये कोई आप और restriction मत रखिए और सबसे important ये है कि interest के साथ installment को भी आप शामिल कर लीजिए there is no reason हर एक विश्व की बहुत सारी economies में ये provision है housing का जो भी आप repayment करते हैं interest and installment together उसका deduction होना चाहिए पुजा बिल्कुल तो ये बात हुई housing की sir एक और segment पर हम focus करना चाहेंगे वो है health and education पर government अभी फिलाल health and education पर जो says लगाती है वो 4% का है क्या आपको लगता है कि tax payer के बात कर या अगर तो अपने परिवार के अगर वो health और बच्चों के education के बारे में वो सूच रहा है उसके तरफ से इतना incentive मिलना या इतनी राहत मिलना पर्याप्ट है या फिर इस विश्वेपर कुछ और भी करना चाहिए सरकार को आप जब welfare के बारे में बात करते हैं तो health और education housing तो है ही पर housing के बाद health and education और the tax system can go a long way in boosting this up अब हम health की बात करें आपकी बात बिल्कुल सही है four percent का health और education says हर एक taxpayer pay करता है उसको return में क्या मिलता है health में केवल 25,000 premium 50,000 senior citizen का अब insurance का irony यह है कि जिसको insurance की जरूर है उसको दिया नहीं जाता है जिसको health के problem से उसको बोलेंगे कि या तो आपका premium बहुत ज़्यादा होगा या तो आपको देंगे नहीं तो मैं यह मानता हूँ कि केवल premium के लिए नहीं all health expenditure के लिए आपको deduction देना चाहिए केवल senior citizens नहीं non seniors को भी उसको minimum एक लाग करिए insurance premium या आप ये जो भी करें वो और education की अगर हम बात करते हैं तो education में ये tuition fees उसको भी ये KTC के clutter में डाल दिया गया है you hardly get any benefit education में जो आपको interest on loan जो है वो भी higher education के लिए है अब loan क्यों आज parents अपने अपने आमदनी में से भी खर्च करें अपने बच्चों की पढ़ाई के लिए तो उनको deduction मिलना चाहिए और उसके लिए अलग section minimum आप एक लाख की education fees रखें और interest के साथ installment को भी cover करें मैं ये मानता हूँ बहुत जरूरी है health or education आज आज़ादी के अमरित महोत्सव में ये आरे अमरुत बिंदू समी भेट होनी चाहिए बल्कुल ठीक है तो ये कुछ राहत है और सही बात है जब हम welfare की बात करते हैं तो इस कुछ important points पर भी ध्यान देना काफी जरूरी है अब आते हैं capital market पर और हम देख रहे हैं कि जिस तरह से retail निवेश्यों का का रुजहान बढ़ता जा रहा है ऐसे में आपका भी यहां पर व्यू लेना काफी important होगा capital market में रुजहान और जादा बढ़े retail निवेश्यों का specially salary class का उसके लिए क्या कुछ करना चाहिए tax के front पर क्या कुछ रहा देनी चाहिए एक आम आदमी को पुजह यह एक विशह ऐसा है कि इस पर हम एक पूरा एपिसोड कर सकें पर मैं अगर दो या तीन मिनिट में मेरे points bullet points रखने है तो मैं यह कहूंगा कि आपकी बात बिलकुल सही है जब आपके capital market के जो roots हैं वो penetrate होते हैं आम आदमी तक retail participation भड़ता है तो उससे पूरी economy को एक boost मिलता है और this can go a very long way in the overall holistic economic development अब इसके लिए आपको यह करना चाहिए मेरा सीधा सुझाव यह है कि जो capital gains है लोग कहते है capital gains long term का जो है वो tax निकाल दीजिए मैं यह इसको subscribe नहीं करता हूँ मैं कहता हूँ token tax तो होना चाहिए अच्छा reporting भी हो उसका monitoring हो but आपको अगर incentive देना है तो capital gains लोगों के property में से gold में से और बेचने से जो होते हैं gains उसको अभी केवल घर के निवेश में आपने incentive रखा है तो जैसे ही यह 54 EC के capital gain bonds है उसकी limit भी 50 लाग कई सानों से अटकी हुए उसको एक करोड करिये और इसके साथ आप ये भी incentive दीजिए कि कोई भी capital gain अगर capital market में reinvest होता है आइधर in mutual funds और equity shares तो उसका आपको capital gains का tax shelter दिया जाएगा इससे capital market को और retail participation को जबरजस्ट बूस्ट मिलेगा पूजा बिल्कुल तो इसके जरी हमने काफी कुछ पहलू यहाँ पर समझनी की कोशिश की मुकेश जी बहुआ शुक्रिया आपका समय देने के लिए और ये जानकारी हमारे दर्शकों को तक पहुचाने के लिए एक छोटा सा break लेंगे आपर ब्रिक के बाद इस चर्चा को जाई रखेंगे ब्रिक के बाद आपका स्वागत है और आप देख रहे हैं टैक्स मंत्रा थोज़े पहले हमने सारवी क्लास की क्या एक्सपेक्टेशन हो सकते हैं इस बाद से इस पर चर्चा की अब हमारे साथ कुछ और भी एक्सपर्ट जुड़ रहे हैं दिलॉट इंडिया से अटुल गुपता ओर इंडिया से हमारे साथ राजेश गान ही मौजूध है। यह दोनों एक इंडिर्क्ट और डारेक्ट टैक्स को बढ़री closely track करते हैं. अतुल पहले आप से सवाल होगा आपको बहुत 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 शुक्रिया समय देने के लिए और ETNOW स्वदेश के साथ शामिल होने के लिए indirect tax इसको आप काफी closely track करते हैं तो पहले सवाल तो इसी से जुड़ा होगा कि पहले तो indirect tax होता क्या है यह हमारे दर्श्रकों को आसान भाशा में समझाईएं. तो indirect tax वो tax है जो आपको directly भारत सर्टाल को दही पे करना पड़ता पर जो आप कोई वस्तू आप करीते हैं या कोई service जो आप लेते हैं उसके उपर जो tax लगता है वो indirect tax है वो GST हो सकता है वो जैसे पहले state rat होता था या पहले excise duty होती थी वो indirect tax है और यह directly आप नहीं पे कर रहे हो भारत सर्कार को आपकी कोई liability नहीं है यह जो आदमी manufacture करता है या कोई goods को supply करता है या कोई service देता है उसको जो देना पड़ता है और consumer को नहीं देना पड़ता वो indirect tax है जी अतुल आप से यह भी समझना चाहेंगी कि फिर आपने काफी detail में हमें बताया indirect tax के बारे में अगर budget के perspective से बात करें तो consumption इस बार और ज्यादा बूस्ट करने के लिए सरकार क्या कुछ कदम उठा सकती है तो देखिए जैसे आपको मालूवी है कि GST तो अब budget का एक पार्ट नहीं होता है GST में rate कम नहीं होते क्योंकि वो GST council के उपर है और GST council states and center दोनों करते हैं तो इसके budget में GST के rates तो कम नहीं होते लेकिन हां वो announcements हो जाती है जो पहले से ही केद्रिय सरकार ने GST council में ते कर हो और agree कर ली हो state GST council में तो GST को लेकर तो यह है अभी क्या कम कर सकते हैं to boost consumption सबसे पहला जो सवाल सबसे पहला जो जो कर रहा जा सकता है budget में वो यह है कि आप तेल पे डीजल पे petrol पर आप rate कम कर सकते हैं उससे एक दम से आप consumption increase करेंगे कि आपने जैसे देखा होगा कि पेट्रल के बाफ सो रुपे तक पहुंच गए है और आज की तारीख में पेट्रल और डीजल पूरे उसमें ट्रांस्पोटेशन में यूज होता है गुड़ मूफ कर रहे हैं मूब्मेंट पर्सनल मूब्मेंट है तो सबसे पहला कदम जो क को बढ़ाने के लिए है कि पैसा आप कंजूबर के हाथ में और पेट्रल और डीजल जोगी कम से कम 15-20 परसेंट आपके उसमें लग जाता है किसी भी ट्रांस्पोटेशन में वो कम हो जाए तो फ्यूल ड्यूटी रिदक्शन सबसे पहला है जो दूसरा कदम है वो है आप जी एस्टी में कुछ पॉलिशी स्टेट्मेंट्स हैं कुछ लौ है जैसे मैं कहा था आप रेट कम नहीं कर सकते हो लेकिन आप लॉब कुछ चेजिस कर सकते हो जिससे वर्किंग कैपिटल रिक्वार्मेंट जो की वेपारी को रोज बर्रा में जो पैसा चाहिए दंदा चल को पता है कि आज चल रहा है और पैंडेमिक में लोग घरबट से काम कर रहे हैं तो इंप्लॉई के हाथ में पैसा देना उसका बढ़ाना जरूरी है इंप्लॉई के ऊपर एक्स्पेंडिशन करते हैं करते हैं इस पर जो भी टैक्स देता है इंप्लॉयर उस पर क्रिडिट अटा देनी चाहिए जिससे इंपुट क्रिडिट बढ़ जाएगा किसी भी इंप्लॉयर के बार एक तो यह है दूसरा यह है कि जो वेर हाउसे बन रहे हैं लॉजिस्टिक हप्स बन रहे हैं आज की तारीक में आपको पता है ई-कॉमर्स बहुत आक्टिव हैं लोग घर से बहार देनी कर रहे हैं इ-कॉमर्स से घर चीज़ें मगाते हैं तो वेर हाउसे जो बनते हैं जो लॉजिस्टिक अब बनते हैं उस पर जो भी टाक्स पर करना पड़ता है वह आज की तारीक में जी एस टी लौ में क्रेडिट नहीं मिलता विपारी को वह भी क्रेडिट मिलन ना लगे मंत्री बेसिस पर विपारी को जो एक्स्टर्ट आइटी सी क्रेडिट दे रहा है वो इसको वापिस मिले वह भी बहुत जरूरी है और एक और जो मैं सोचता हूँ जरूरी होगा बढ़ाने के लिए और मैंफाक्ट्रिंग बढ़ाने के लिए वह है यह इंडा दा है उसको एक्स्टेंट कर देना चाहिए बिकोज देड़ दो साल तो पांडे में ही चले गए हैं नए मैनफाक्ट्रिंग यूनिट के लिए उसमें लोवर रेट ऑब द्यूटी है उसी के साथ अगर इंडारेक्ट टाक्स में भी भारत सर्कार यह अनॉंसमेंट करें कि ऐसे यूनिट मों यूनिट जो नए यूनिट बैनफाक्ट्रिंग उनिट आ रहे हैं उनको ना की सेक्शन बन बन फाइव बी में इंको बेनेफिट मिलेगा बट उनको तीन साल के लिए जीस्टी भी कम देना पड़ेगा डैट विल इंक्रीज यह बहुत अच्छे से नए एक बजट का अनॉसमेंट हो सकता है कोस्ट भी अपने तरफ से उनकी तरफ से इंकर हो रहा है तो उसको बचाने के लिए या वहां पर रिलीफ देने के लिए रहात देने के लिए इस बजट में क्या कुछ हैलान हो सकता है थांक्यू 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 पुजा जी नमश्कार मेरे करल से इस बजट में बहुत सारी मांगे है इंडेस्ट्री से सबसे पहले मैं बात करूंगा क्रिप्टो करन्सी की जो इंडिविजिल मांगे लेकिन फिर भी जरूरी है इसके ओपर आज आयकर कोई कोई स्पष्टी करन नहीं है बुर्तमान में कोई कानून नहीं है क्या यह पूंजी लाब है या व्यापा लाब है अगर यह पूंजी लाब है तो इसका इसकी दर क्या होने चीए कर के ओपर इस पर कोई स्पष्टदा नहीं है और यह बहुत सारे निवेशक हैं जो आप जानते हैं जन्होंने क्रिप्टो में पैसे डाले हैं और इनमें से काफी मध्यम वरगी लोग भी है, मिडिल क्लास लोगी है तो इसमें एक स्पष्टी करण के जरुवत है अब अगर कंपनियों की बात करें तो जैसे नए शेत्र है, ग्रीन टेकनोलोजी है या डेटा सेंटर है इनमें निवेश करते वे जो काफी सारी कंपनिया है इनको आयकर दर में एक लाप देने के जरुथ है और जो सेवा शेत्र में कंपनिया है उनके दर में भी लाप देने की जरुथ है क्योंकि ये कंपनिया काफी सारा रोजगार देती है और हमारे देश के GDP में इनका बहुत बड़ा योगदान है तो यह मांग है इंडस्री की और अगर हम सेवा शित्र की बात करें तो COVID की वज़े से ही आज अधिकतर करमचारी जो है घर से काम कर रहे हैं और खास करके जो बैक आफिस में है और सरकार को सबस्ट करना चाहिए कि ज ACZ के करमचारी रहे हैं जो घर से काम कर रहे हैं उन कंपनियों को ACZ का जो आएकल लाब है वो दिया जाएगा और इस लाब के लिए अगर कोई नियम है या नियम चाहिए सरकार को बात करने चाहिए अगर मैं मार्केट की बात करूं तो आजकल AIF WORK 3 यानि के AIF Category 3 के द्वा कारा काफी लोगों ने मार्केट में या बजार में निवेश किया है लेकिन AIF WORK 3 के आएकर पर कोई कानून नहीं है इस वज़े से क्या fund manager या निवेशकों को इसके ओपर कर देना चाहिए इसकी कोई स्पष्टता नहीं है जिस तरह से mutual fund के tax में या कर में एक स्पष्टता ह उस तरह से AIF WORK 3 के कर पे भी एक नियम होना चाहिए और यह नियम यह होना चाहिए कि क्या इस पे जो कर है वो निवेशक दे या AIF दे इस पे स्पष्टता होनी चाहिए और दूसरा जो capital gain stats का i-cut dar है जो 10% long term और 15 टका short term है इसमें कोई छेर चार नहीं करनी चाहिए तो यह एक दूसरी जरुरी बात है दूसरी एक मांगे कि जो REIT या INVIT है उनके आयकर पस पष्टता के जुरत है कि REIT या INVIT का जो पूंजी लाब है इस पर क्या 40% कर दिना होगा या 10-15% कर दिना होगा इस पस पष्टता होना चाहिए और जो विदेशी निवेशक है उन्हें REIT और INVIT से मिले वियाच आए पर फिर से 5% कर का फाइदा देना चाहिए उनकी मांगे जी राजी जी इसी के साथ साथ आप से ये भी समझना चाहेंगे कि MSME जो हैं जो हैं जो चोटे कारोबारी हैं जो कि इस महावारी के दौरान इंपक्ट भी हुए थे पैंडमी के दौरान उनको किस तरह से राहत देनी चाहिए इस बजट में आपने बहुत जरूरी सवाल पूछा क्योंकि सबसे जो ज्यादा नुक्सान अगर COVID में हुआ है बिजनस में तो MSME शेत्र में हुआ है तो इसमें income tax के point of view से कुछ चीज़े हैं जैसे MSME सेक्टर के लिए अनुसंदान औ और भिकास जनिकी R&D को पूछाइद कने के लिए सबसिडी देनी के ज़गत है जिसे कि जिसे की अचे से में का मेक इंडिया उसे बड़ा मिले और रूजगार बड़े यह बहुत बड़ा लक्ष है सरकार का मेकर इंडिया तो उसके लिए R&D को फूर्टसाइट करना चाहिए और जो नए उत्पादन कम्पनिया है जिम पे बंदरा पतिशत का आयकर लगाया गया है उसकी तारीक मार्च 2023 तक है उस तारीक के पहले उन्हें उत्पादन शुरू करना है यह समय थोड़ा कम है इस तारीक को बढ़ाना चाहिए क्योंकि अभी हमें उत्पादन को बहुत प्रोथाइट करना है और बहुत सारी जो लाप से जोड़ी प्रोथान योजना है जैसे कि पीलाइ स्कीम्स है वो हाली में गोशित की गई है तो इसके लिए इस जो इंकम टैक्स की जो लाप की तारीक है इसे आगे बढ़ाना चाहिए तो यह दूसरी बात है और एक और बात में अगर कहूं तो MSMB सेक्टर के लिए कि जो निर्यात में अभी हमारी कोई योजना आएकर के लिए खास नहीं है तो निर्यात को बढ़ावा देने के लिए सरकार को कोई पोथान देने चाहिए चाहिए और कर में हो या किसी और थरीके से हो और जो उनमें अनुपालन है या जो उनमें कम्प्लाइंस है उन्हें थोड़ा सा कम करना चाहिए ताकि वो थोड़ा और उसमें आसानी हो जाए है आप दोनों का ही बहुत बहुत शुक्रिया समय देने के लिए और हमाई साथ इस चर्चा में शामिल होने के लिए और देखे काफी आसान भाषा में हमने आपको समझाने की कोशिश की कि इंडिरेक्ट टैक्स से क्या उमीदे हैं कॉर्परेट्स इस बजट से क्या उमीद कर रहा है और साथी साथ सालरी क्लास की क्या मांगे हैं इस बजट से ये भी हमने आपको बताया तो इस पूरे कादर समप करें तो काफी कुछ interesting views भी निकल कर आए हैं और हमारा ये show बनता है budget हो तो ऐसा तो क्या views हैं आपके इस budget के बाद ये भी हमें जरूर लिखे भीजिए हमें whatsapp के जरीए और अपने message हम तक पहुचाईए और इसी के साथी साथ budget से जुड़े और भी interesting जानकारी के लिए आपीची नास्वदेश के साथ बने रही है नमस्कार